PRAYAS SIKSHA MISSION में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे AIIMS PATNA के अंदर जो लेवल वन की पोस्ट निकली है उसकी सैलरी कैलकुलेशन। AIIMS PATNA के अंदर भी हाल ही में जो लेवल वन के लिए पोस्ट निकली है उसमें हमारी हॉस्पिटल अटेंडेंट की पोस्ट निकली है, टेलर ग्रेड थ्री की पोस्ट निकली है और मल्टीटास्किंग स्टाफ में ऑफिस और स्टोर के लिए पोस्ट निकली है। तो चलते हैं दोस्तों सैलरी कैलकुलेशन की तरफ। AIIMS PATNA के अंदर जो लेवल वन की पोस्ट निकली है दोस्तों, ये ग्रेड पे अठारह सौ के अंदर कवर होती है और ये ग्रुप सी की पोस्ट है जिसका पेमेंट अठारह हज़ार रुपये से शुरू होता है और छप्पन हज़ार नौ सौ पे खत्म होता है। और ये जो रिक्रूटमेंट है दोस्तों, ये आप सभी को पता ही है कि ये AIIMS PATNA की रिक्रूटमेंट है, तो इसीलिए जाहिर सी बात है इसमें सिलेक्ट होने वाले कैंडिडेट को जो ज्वाइनिंग मिलेगी वो पटना के अंदर ही मिलेगी। और जो पटना है हमारा वो एचआरए की दृष्टि से वाई क्लास सिटी के अंदर आता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अर्निंग साइड की, जहां पर आ जाएंगे हमारे पे एंड अलाउंसेस। AIIMS PATNA के अंदर लेवल वन की पोस्ट पर जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट होगा उसको इनिशियल ज्वाइनिंग के टाइम पे जो बेसिक सैलरी मिलेगी वो अट्ठारह हज़ार रुपये मिलेगी। और ये जो बेसिक सैलरी है दोस्तों, इस पर हर साल तीन परसेंट के रेट से इंक्रीमेंट लगेगा। इसके बाद बारी आती है डियरनेस अलाउंस यानी महंगाई भत्ते की। महंगाई भत्ते का जो रेट होता है दोस्तों वो हर छः महीने में बढ़ जाता है। एक जनवरी दो हज़ार तेईस से महंगाई भत्ते का रेट थर्टी एट परसेंट से बढ़कर फोर्टी टू परसेंट हो गया है बेसिक सैलरी का, जो हमारा हो जाएगा सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। और ये जो महंगाई भत्ता है दोस्तों ये जून दो हज़ार तेईस तक फोर्टी टू परसेंट ही रहेगा। एक जुलाई दो हज़ार तेईस से महंगाई भत्ते का रेट फिर से चेंज हो जाएगा। इसके बाद बारी आती है एचआरए यानी हाउस रेंट अलाउंस की। पटना जो सिटी है दोस्तों वो एचआरए की दृष्टि से वाई क्लास सिटी के अंदर कवर होता है और वाई क्लास सिटी के अंदर जो एचआरए का रेट है वो अठारह परसेंट है बेसिक सैलरी का, जो हमारा होना चाहिए अठारह हज़ार का। अगर हम लोग अठारह परसेंट लेते हैं तो हमारा एचआरए होना चाहिए तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये। लेकिन एचआरए के सर्कुलर के अनुसार किसी भी पोस्ट पर वाई क्लास सिटी के अंदर छत्तीस सौ रुपये से कम एचआरए नहीं मिलेगा, यानी मिनिमम जो एचआरए मिलेगा वो छत्तीस सौ रुपये मिलेगा। इसीलिए हम यहाँ पर तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये एचआरए नहीं लेंगे, क्योंकि जो मिनिमम एचआरए का रेट है वो छत्तीस सौ रुपये है और यही कैंडिडेट को सैलरी में मिलेगा भी। और जो एचआरए होता है दोस्तों वो एम्प्लॉय को सैलरी में तभी मिलता है अगर एम्प्लॉय ने सरकारी क्वार्टर की फैसिलिटी अवेल ना की हो। अगर कोई एम्प्लॉय सरकारी क्वार्टर में रहता है यानी डिपार्टमेंट की तरफ से उसको सरकारी क्वार्टर मिल जाता है तो उस एम्प्लॉय को सैलरी में एचआरए नहीं मिलता है। इसके बाद बारी आती है ट्रांसपोर्ट अलाउंस की। एम्प्लॉय को घर से ऑफिस जाने के लिए और ऑफिस से घर आने के लिए किराए के रूप में ट्रांसपोर्ट अलाउंस दिया जाता है, जिसका रेट लेवल वन की पोस्ट के लिए पटना सिटी के अंदर तेरह सौ पचास रुपये है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस के ऊपर डीए भी मिलता है, जिसे हम लोग डीए ऑन टीए बोलते हैं। और ये जो डीए मिलेगा दोस्तों ये उसी रेट से मिलेगा जो उस टाइम पे हमारा डीए का रेट होगा। तो इस टाइम पे जो हमारा डीए का रेट है वो फोर्टी टू परसेंट है बेसिक सैलरी का। तो जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस हमारा तेरह सौ पचास रुपये, उसके ऊपर फोर्टी टू परसेंट के रेट से जो हमारा डीए ऑन टीए बनेगा वो पाँच सौ सड़सठ रुपये बनेगा। और लेवल वन की पोस्ट पर AIIMS PATNA के अंदर ज्वाइन करने वाले कर्मचारी की जो ग्रोस सैलरी बनेगी वो इकतीस हज़ार सतहत्तर रुपये बनेगी। बात करते हैं डिडक्शन की। डिडक्शन साइड में जो हमारी सबसे पहली डिडक्शन होगी वो होगी एनपीएस की, जिसका रेट होता है दस परसेंट बेसिक प्लस डीए का, जो हमारा हो जाएगा दो हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपये।
रुपये। ये जो एनपीएस की रिकवरी का अमाउंट होता है दोस्तों, ये हर महीने डिपार्टमेंट द्वारा एम्प्लॉय की सैलरी से रिकवर करके उसके प्रायन अकाउंट में जमा करा दिया जाता है। प्रायन अकाउंट जो होता है दोस्तों, वो एम्प्लॉय की ज्वाइनिंग के बाद में डिपार्टमेंट द्वारा उसका एक प्रायन अकाउंट खुलवाया जाता है, जिसमें एनपीएस का अमाउंट हर महीने डिपार्टमेंट द्वारा जमा करा दिया जाता है। साथ ही डिपार्टमेंट भी चौदह परसेंट बेसिक प्लस डीए का एम्प्लॉय के प्रायन अकाउंट में जमा कराता है हर महीने। अगली जो डिडक्शन होगी हमारी वो है एम्प्लॉय हेल्थ स्कीम की। एम्प्लॉय और उसके डिपेंडेंट फैमिली मेंबर के लिए फ्री मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए स्कीम होती है दोस्तों। इसके बदले AIIMS PATNA हर महीने अपने एम्प्लॉय से एक मिनिमम अमाउंट चार्ज करता है, जिसका रेट लेवल वन के लिए ढाई सौ रुपये होता है। इसके बाद जो रिकवरी होगी वो होगी लाइसेंस फीस की, और ये जो रिकवरी है दोस्तों ये तभी एप्लीकेबल होगी अगर एम्प्लॉय सरकारी क्वार्टर में रहता है। यहाँ पर हम लोग मानकर चल रहे हैं कि एम्प्लॉय सरकारी क्वार्टर में नहीं रहता है, यानी कि वो बाहर या तो किराए पे रहता है या खुद के घर में रहता है। इसके बाद बात आती है इनकम टैक्स की, ये भी हमारा जीरो रहेगा क्योंकि लेवल वन की पोस्ट पर जो एम्प्लॉय को सैलरी मिलती है वो टैक्स के दायरे में नहीं आएगी, इसीलिए हम लोग इनकम टैक्स को जीरो लेकर चल रहे हैं। सैलरी से इसके बाद जो रिकवरी होगी वो होगी हमारी प्रोफेशनल टैक्स की, जिसका रेट बिहार स्टेट के अंदर सालाना चौबीस सौ रुपये है। अगर मंथली की बात करें तो दो सौ रुपये महीना होगा, लेकिन ज्यादातर बिहार स्टेट के अंदर यही देखने को मिला है, ये जो प्रोफेशनल टैक्स की रिकवरी होती है सालाना चौबीस सौ रुपये, इसको किसी एक महीने की सैलरी से पूरा का पूरा काट लिया जाता है। लेकिन हम लोग यहाँ पर सैलरी को एवरेज करने के लिए दो सौ रुपये महीना प्रोफेशनल टैक्स की रिकवरी दिखा रहे हैं। तो इस प्रकार पटना के अंदर लेवल वन की पोस्ट पर ज्वाइन करने वाले कर्मचारी की जो कुल डिडक्शन बनेगी वो तीन हजार छह रुपये बनेगी और जो नेट उसके अकाउंट में सैलरी ट्रांसफर होगी वो अट्ठाईस हजार इकहत्तर रुपये होगी। और ये जो सैलरी कैलकुलेशन हमारी दोस्तों ये जून दो हज़ार तेईस के अनुसार है। एक जुलाई दो हज़ार तेईस से डीए का रेट बढ़ जाएगा और डीए का रेट बढ़ने के कारण एक तो डीए बढ़ जाएगा, दूसरा हमारा डीए ऑन टीए बढ़ जाएगा और रिकवरी साइड में हम लोग बात करें तो एनपीएस की रिकवरी बढ़ जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि हमारी सैलरी कैलकुलेशन फिर से चेंज हो जाएगी। तो ये थी दोस्तों AIIMS PATNA के अंदर लेवल वन की पोस्ट पर ज्वाइन करने वाले कर्मचारी की सैलरी। आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। जय हिंद, जय भारत।